उत्राखण के चारधाम यात्रा में तीर्थी यार्थी दर्शन करने को पहुँच रही है गुजरात महराज्च मध्यप्रदेश राजिस्थान आदी राज्यों से शद्धालू की भारी भीर देखने को मिल रही है लेकिन इसी के बीच एक चिंता करने वाली खबर भी सामने आई है दस मैई से शुरू चारधाम यात्रा में तीर्थी यात्रों की मौत भी हो रही है चारधाम यात्रा में बारा दिनों के दोरान 42 यात्यों की मौत हो गई राज्य आपातकालीन परिचालन केंद्र के ओर से बुद्धवार को सचिवाले इस्थित कंट्रोल रूम में ये डाटा जारी किया गया वह इस पूरे मामले को लेकर विपक्ष भी सरकार को घेरती हुई नजर आ रही है राज्य आपात कालीन परिचालन केंद्र के बुलेटिन के अनुसार कपाच खुनले के बाद अब तक के दारनाथ में सबसे ज्यादा 19-30 यात्रियों की मौत हुई ह इसके बाद यमनोत्री में 12, बदिनात मिनो और गंगोत्री में 2 श्रधालों की जान जा चुकी है इस संबद में स्वास विभाग के अफसरों का कहना है कि यात्रा के दोरान जान गवाने वालों में अधिकांश बुजर्ग और पहले से किसी बीमारी से गरसित लोग थे हाल दाकि यात्रा से पूर्व तीर्थी यात्रियों की स्कीनिंग की जा रही है विभाग के अरुसार करीब डेड़ लाक्ष धालों की अभी तक स्क्रीनिंग कराई जा चकी है कर्मियों द्वारा एक लाग दस अजार आज की डेट में स्क्रीनिंग हो गई है जिसमें लोगों की ब्लड पेशर की शुगर की जाज की जा रही है और उन्हें प्रकॉशन के बारे में बताया जा रहा है चारधा म्यात्रा पर आने वाले हर श्रधालू के लिए पंजिकरण अनिवार है मुखे सचेव राधर रतूरी ने सभी राज्यों के मुखे सचेवों को पत्र जारी करते वे यात्रा में व्यवस्था बनाने को सयोग करने को कहा है कि सभी राज्य अपने यहां पंजीकरण होने के बाद ही यात्रा शुरू करने का प्रचार प्रसार करें ताकि श्रधालू बिना पंजीकरण के अपने राज्य से रवाना ना हो सरकार ने चारधाम यात्रा पर आने वाले सभी तीर्थी यात्रियों के लिए पंजी करण को अनिवार किया गया फिलाल हरिद्वार उशिकेश में ओफलाइन पंजी करण भी 31 मई तक बंध है अब ऐसे में ऑनलाइन पंजिकरण के बाद ही शद्धालू चारधम यात्रा पर आ सकते हैं तीर्थ यात्रों के सुरक्षा और सुविधा को ध्यान में रखते हुए सरकार की ओर से कदम उठाए गया है चाहिए केंद्र सरकार भी मदद करेगी उन्होंने सेंट्रल सी एपीएफ फोर्स के लिए बिकाए आई टीवीप अंडी आरिफ के कुछ एक्स्ट्रा फोर्स यहां है उसको हम लोग यात्रा में क्राउड मानेजमेंट के लिए यूज कर सकते हैं वैंस पूरे मामले को लेकर उत्राखन कॉंग्रिस के पूर्र प्रदेश अध्यश कणेश गोधियान ने धावी सरकार से चारधाम यात्रा प्राधिकरण के लिए सर्वदरिये बैठक बुलाने की मांग की है गणेश गोधिया ने आरोप लगाया है कि सरकार ने यात्रा के शुबवसर को कूप्रबंधन के चलते समस्या में बदल दिया इस बार सरकार कूप्रबंधन के चलते यात्रा के पहले पखवाडे में ही ये शुबवसर समस्या में बदल गया यमनोत्री यात्रा रूट पर प्रशासन को धारा 144 लागू करनी पड़ रही है। अक्षराज हित में इस काम में रशनात्मक सहयोग देने को तयार है। आधार पर इस चारधाम यात्रा के चलते अपने सार भर का गुजारा उसकी व्योस्ता करते हैं। लेकिन एक हमते भी नहीं पीदा और जब से यात्रा परारप हुई है। सरकार के बद इंतजामी के चलते यात्रा पूरे यात्रा के व्योस्ता पर प्रस्विचिन लगा हुआ है। और आज ये यात्रा जिसका किंतजार एक साल से लोगों को था बड़ी खुशिक के साथ इसका फ़ागत हम सम लोगों ने किया। आज एक पपड़े में ये इतनी बड़ी समश्या के रूप में सरकार ने इसको बना दिया है। वहीं बीजेपी की माने तो गणेश गोदियाल अपना मानसिक संतुलन खोड़ चुके हैं इसलिए इस तरह की बात वो कर रही है।